नमस्कार, मैं हूं दिशाब बंथ, लीगली स्पीकी के इस खास प्रोग्राम में आपका स्वाकत एक डीजल वहन, 24 पिट्रोल कारों या 40 CNG वहनों जितना प्रदूशित करता है डीजल पिट्रोल और CNG वहनों के प्रदूशन के स्तर के बीच यही अंतर है हाला कि इलेक्ट्रिक वहनों में प्रयाप्त प्रगति करी जा रही है और 2015 के नैशनल ग्रीन ट्राइबनल यानि राश्ट्रे हरत अधिकरन की दस साल पुराने डीजल वहनों को रद्ध करने की सुप्रीम कोट ने भी पुष्टी दे दी है इस आदेश का अब पूरी तरह से लागू किया जा रहा है 2015 के इस आदेश को चिनौती देने वाली विभिन याचिकाओं को खारिच कर दिया गया है लेकिन फिर भी ये विश्य कई अनुतरित प्रशन छोड़ जाता है जैसे की पुराने लोगों के वाहन जो अब आर्थिक रूप से नए वाहन खरीदने में सक्षम नहीं है और दीजल अम्बिलेंस का विश्य NCR में 10 साल पुराने डीजल वाहन ओपर लगे इस प्रतिबंध के विभिन पहलों पर चर्चा करने के लिए आज हमारे साथ मौझूद है अधिवक्ता सुप्रीम कोट धननजे जैन जी धननजे जैन जी इस चोबर आपका बहुत-बहुत सो अगत है धने जी जी NCR में रहने वाले लोगों के मन में आज भी ये उल्जन है कि जो 10 साल पुराने डीजल वाहन है उनका आखिर होगा क्या ये प्रतिबंद के बाद में उन वाहनों का क्या किया जाएगा और जो ये वाहनों के मालिक हैं इनके लिए क्या विकल्प रहे जाएंगे देखिये निशा जी ये एक बहुत ही समय से एक पेंडिंग इशु था जिसमें सुप्रीम कोर्ट और NGT ने दखल करके इन चीजों के एक फाइनल ओर्डर पास किया है जो अब सरकार जो दिल्ली सरकार है उसको पारित करने की वो कर रही है ये एक वात आपकी सही है कि अब सुप्रीम कोर्ट का 2018 का जो जजमेंट है जो की 2016 के और 15 के जजमेंट के उपर है NGT के वो बिल्कुल क्लिरली कहता है कि दिल्ली में दस साल से पुराना डीजल वहिकल नहीं चल सकता और अब 2021 में दिल्ली सरकार ने पब्लिक नोटिस में निकाला है सब लोगों को ये एक त बाहनों के मालिकों के पास में विकल्प क्या है देखिए आज की जो स्तिती है उसके हिसाब से जो ऑर्डर कहता है और जो दिल्ली सरकार के जो नोटिफिकेशन उसके हिसाब से दो ही विकल्प है जो वहिकल जो डीजल वहिकल है जिनकी 10 साल की मानियता थी और जो खतम होने उनको यहां से दिली से वह आनोंसी लेके बाहरकी स्टेट में किसी और स्टेट में जहां पे 10 साल की अभी तक मान्यता लागू नहीं हूँ ए जाधा पैंडिंग है वहां वहां वो ट्रांसफर करा सकते हैं और वहां पर चला सकते हैं रते हैं और दूसरा एक विकलब जा सकता है या फिर उन्हें भा लेजा कर बेचा cura सकताए फिलहाल जो जो सिती बनती है हो यही है कि दिल्ली से वहानों को निकाला जाए जो वहान दस साल पुराने है या फिर पेट्रोल के जो पंदा साल पुराने उनको दिल्ली से निकाला जाए एक बहुत बड़ा एक फैक्टर जो कोर्ट के या फिर NGT हो या फिर Honorable Supreme Court जो उनके मा फिलेशन है तो इसको थोड़ा सा दी सेंट्रलाइज करने के लिए बाहर की तरफ एक वो और किया गया कि यह इस तरीके से बाहर तो दिल्ली में क्लस्टर कम हो जी बिल्कुल बिल्कुल जी दिल्ली को प्रिदूश्ट जो जितना प्रिदूशन का स्तर यहां पर बढ़ गय हम एक स्टेट से निकाल के अगर हम ऐसे वहनों को दूसरे स्टेट में डाल देंगे तो NCR का प्रिदूशन का स्तर तो शायद नीचे आ जाएगा पर क्या ऐसा करने में दूसरी स्टेट के प्रिदूशन का स्तर बढ़ेगा नहीं देखिए इसके दो मैं इसको दो भागों म पहला मेरा यह है कि यह एक तरीके से ऐसा नोसी नहीं है जो दिल्ली सरकार या फिर जो अथोर्टीज है एजन्सीज वो देंगी तो बिना किसी टेस्टिंग के देंगी जी उस पे ऑबिसली एक जो पल्यूशन एमिशन का जो मापदंट है उसके वेसिस पे ही वो टेस्टिं रहे हैं वहाँ पे आज कॉंसेंट्रेशन इतना नहीं है वेहिकल का तो शायद जो दिल्ली के स्तर देखे जाए उनके हिसाब से बाहर के स्टेट्स में एक स्तर थोड़ा कम है पॉलूशन का इसलिए दिल्ली को थोड़ा सा वो किया जा रहा है कि दी कंजेस्ट किया जाए और थोड़ा सा पॉलूशन नेवल कम लेगा जाए जी एक रिलीफ जो है वो जो एक एक फौरी तौर पे एक कुछ एक थोड़ा सा रिलीफ में दिल्ली को जी तो पर हम एसा करते हुए हम दूसरी स्टेट्स को एग्नोर करेंगे और फिर हम जब कल को भविश्य में वहां ऐ जिसका एक पहलो यह भी हो सकता है कि शायद हम एक परिशानी को एक जगे से निकाल के दूसरी जगे बिद्ध रहे हैं और उस परिशानी में जिससे आज हम दिली में जूज रहे हैं उससे पता लगे कि हम जाए और स्टेट्स में बढ़ गया क्योंकि यह एक यह एक ऑंग पॉपिलेशन ब्लास्ट हो चुका है जिए में पॉपिलेशन बहुत जादा है एक पॉप्लिक ट्रांसपोर्ट पॉप्लिक इंट्रासिक्चर प्रॉपर ना होने की वजह से एक प्राइविट वहिकल की तरफ बहुत रोजाने लोगों का तो यह सिचुएशन तो है जो क्योंकि दिल्ली NCR में जो प्रदूशन के स्तिती है वो इतनी जादा गंभीर है कि जिसको रोकने के लिए यह एक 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 एफ़र्ट किया रहा है कि जो वहिकल मालिक हैं उनको पूरी तरह से नुक्सान भी ना हो उनके वहिकल जो कबार में या फिर स्क्राप में बिखते उनको थोड़े सी एक यह मिल जाएगा कि उनकी वहिकल बाहर की स्टेट्स में जाके बेचे जा सकते हैं और उनको एक शायद एक रिजनेबल अमाउंट मिल जाए अपने वेहिकल का धने जी यह प्रतिबंद को लागू करने से जुड़ी समस्यां के बारे में अलग ट्रैक््टर्स हैं जिनके मालिक उन्हें अपनी अज्यवीका के लिए और अपने परिवार को पालने के लिए इस्तमाल गते हैं, उनका उप橋 अपैयोग अपनी अज्यवीका के लिए किया जाता है तो अगर हम ऐसी विश्यों के बारे में नहीं सोचेंगे और अगर हम यह नहीं सोचेंगे कि जिन वहन, जो वहनों के मालिक हैं, उनके पास में प्रयापत पैसे नहीं हैं एक नया वहन खरीदने के लिए तो ऐसे अगर हम विश्यों को इन चीजों से दूर रखेंगे और प्रतिबंद को आपसल्यूट बना देंगे तो क्या आपकी राय इस बारे में कि क्या हम ऐसे महौल में यह प्रतिबंद को आपसल्यूट बना सकते हैं, जहां हम इन चेनताओ को दूर कर रहे हैं, इन्हें अड्रेस नहीं कर पा रहे हैं देखिये निशा जी मैं इसको इस तरह से जवाब देना चाहूँगा कि एक वैक्यूम है जो एक हमारे एक्जिक्टिव है जिसको हम कहते हैं कि जो हमारी सरकारे हैं, जो हमारी अथोर्टीज हैं जिनको इन चीजों पर डिसिजन लेना थी है टाइमली, कि वो डिसाइड करे कि हमारा एक रोडमाप क्या होगा हर चीज को देखते हुए हर हर स्टेकोलडर को हर इंसान को मद्दे नहीं हो पा रही आज आज आप देखिए कि जो यह जो सुप्रीम कोट ने और पास किया है यह आज बिल्कुल हाल फिलाल में किये गए और नहीं है जी यह दो हजार दर तबसे एक दिली में एक अलामिंग रेट पे बढ़ता जा रहा था और एक स्टेज पर पहुंच चुका था उसको देखते हुए कोट्स ने खुद इंटर्वीन किया जिसे हम जुडिशिल अक्टिविजम कहते हैं अपनी कानूनी भाशा में कोट्स का इंटर्फिरेंस ह है हम उसको चला सकते हैं कुछ और समय कुछ और वक्त उन चीजों में दिक्कत यह आएगी ही कि एक एक ब्लैंकेट और पास हो गया है जिसके इंप्लिमेंटेशन करने ही सरकारों का जिमा है पर शायद अगर अगर आज भी सरकारें राज्य सरकारें अगर यह डिसेजन लें एक एक रिपोर्ट के ताहित या फिर पूरी एक डिटेल सर्वे करें और इस इशु के साथ आएं कि हम इन चीजों में भी क्या फाइन ट्यूनिंग कर सकते हैं और उनको किस तरीके से जो एंड यूजर है उसको किस तरीके से हम एक बेनेफिट दे सकते हैं इस ओर्डर होने इस अलामिंग रेट पर है कि शायद दिल्ली वासी कुछ टाइम में सब मास्क लगे घूमें या फिर सबको एक ऑक्सीजन जनरेट करने के अपने अपने घरों में रखने पड़े बिल्कुल और वो होना शुरू भी हो चुका है काफी हत तक हो चुका है वो हर किसी के लिए अफोर्डिबल नहीं होगा शायद इसले नहीं कर पारे पर एक यह चीज अब यह एक प्रचलन में है जी बिल्कुल एक प्रदूशन के स्तर को नीचे लाना यह आज की समय की मांग तो जरूर बन चुकी है पर क्या आपको लगता है कि जो आपने वाट्यूम की भी बात करी क्या यह प्रदूशन के स्तर को नीचे लाते हुए यह नहीं नियम बनाते हुए हम एक कथनाई को दूर करते हुए दूसरी कथनाई का सामना कहीं हमें कहीं आम आदनी को करना पड़ जाएगा देखे निशा जी दो चीजे तो एक यह इस चीज का एक फॉल आउट जिसे कहे क्योंकि कोई किसी तरह के कोई रूम फॉर एक्सेप्शन नहीं रखा गया है तो यह एक अंब्रेला ओर्डर है जिसकी फाइन ट्यूनिंग स्रकारों को अपने उपर जिमा लेके एक बहुत जल्दी क्योंकि बहुत समय से और पेंडिंग है अब कोटस की वी एक वह है कि इसको इंप्लिमेंट हिया जाए, एंफोर्स हो, तो सरकारों को बहुत जल्दी इस पर आक्ट करना पड़ेगा और डिसिजन लेना पड़ेगा बहुत जल्दी कि कि एंड यूजर के साथ, उसका संतुलन कैसे बनाते हैं जी दर्य जीज आप एक वाक्यूम की बात कर रहे तें तो आप क्या कहना चाते हैं कि यह जो वाक्यूम होगा यह नियमों से यह नीती से तो इस वाक्यूम को हम कैसे बहर सकेंगे एक आम आदमी की सहुलिए के लिए हम यह प्रदूशन को नीचे ज़रूर लाएंगे क्योंकि एक समय की मांग है इसे करना बहुत ही ज़रूरी है पर एक आम आतनी को हम कैसे कटनाईयों से बचा सकते हैं जो वाहन उनके पास में परयाप पैसे नहीं है एक नया वाहन खरीदने के लिए जैसे कि पैंशनर्स हैं और बहुत ही ओल्ड कापल्स हैं जो बहुत जादा आपने वाहन का इस्तवाल नहीं करते हैं उनके वाहन अच्छी स्थिती में हैं तो वो कैसे इस सिचुएशन के साथ में डील करेंगे देखे उस विकल्प एक विकल्प जो दिखता है कि सरकारे या फिर एक राज्य सरकारे कुछ इस तरह की कोई पॉलिसी लेके आये कोई सबसीडी ओफर करें कोई एक्सचेंज बोनस दें क्योंकि एक उनका एक बहुत बड़ा अजेंड़ा यह होगा कि पॉल्यूशन के लेवल कम हो उस पे एक काफी अच्छी छूट मिले सबसीडी मिले जिससे उनके उपर जो एक बर्ड़न है जो एक भार पड़ेगा इस पॉलिसी का या फिर इस ओर्डर का वह बहुत ज्यादा वह एक स्प्रेड हो जाए और सरकार उसमें एक उसको कंधा करें जहां हम इंट्रड्यूस करने की बात करें नहीं एलेक्ट्रिक वारों की बात करें तो क्या आपको लगता है कि उसकी प्राइस पॉलिसी कुछ इस तरीके की होनी चाहिए कि जो एक आम आदमी के लिए उसे खरीद पाना एक अच्छे प्राइस में वो एक तरह की पॉसिबि पारों को एक जो भी सरकारों जो भी सरकार को जो भी इसमे रूलुस करते हैं जो मोंट बाहर हो बहुत बड़े कुछ पैसे खर्चने पड़ेंगे बहुत धनराशी उसको पर खर्चने पड़ेंगी तो उसके लिए कोई रिलीफ लेकिया है सरकार इसी तरह के को रिलीफ लेकिया है कि उनको यह भार ना सेना पड़े एकड़ में यह रिलीफ कि जो हम बात करें धनराशी जी यह relief हमें कब introduce करने की जुरूरत होनी चाहिए जब हम यह नियम बना रहे हैं कि production का स्थर नीचे किया जाएगा और दूसरी states में जाके हम यहां से NOC लेकर जैसे कि आपने पहले भी बुला कि हम बाहर state में यह वहां बेच सकते हैं या इस्तमाल कर सकते हैं तो यह नीतियों का जिन नीतियों के बारे में आप बात करें वो नीतियों बनाने का सही समय क्या होना चाहिए सरकार के लिए क्या यह नीतियां आम आदमी की कटनाईयों के बात सामने आनी चाहिए या यह पहले पैट कर ही एक समझोता होना चाहिए कि आम आदमियां यह कटनाई भविश्य में देख सकता है और ऐसी कुछ नीती लाई जाए जिससे कटनाईयां कम से कम हो सके आमादविंगे लिए देखिए निशा जी हमारे हैं पर थोड़ी सी एक जो प्रॉबलम मैं जो एक परसनल तौर पर देखता हूं और फील करती हुँ कि यहाँ पर निफरैस्टर करेंट़ हір्षटे यदि वन जाती है बहुत बहुत जाती है यह अभी जो हो रहा है वही है अब इसके चलते policy पहले आए और demand और supply बाद में हो तो बेटर है सरकार अपनी policy आज बनाए जी policy makers को इस पर कुछ द्यान देना चाहिए और एक active role लेना चाहिए कि आज policy आज बनाए और policy के साथ-साथ आप उसको implement करने के लिए कि ground level पे उसकी implementation कैसे होगी वो उसको बहुत ध्यान से और implement कराने के लिए अपने जो भी checks and balances है वो ensure करा है जो ground work है जो आप कहना चाहते है कि वो पहले से ही एक laid down ground work बिल्कुल पहले से कर लेना चाहिए ताकि आम आजमियों को कट्णाईयों का सामना ना करना पड़े हैं बिल्कुल धने जटी केंद्र सरकार की जो वहन कभाड लीती है जिसे वोहिकल स्क्राप पॉलिसी कहते हैं वो NCR के नियमों से भिन है जो केंद्र सरकार बात करती है कि वहनों को उनकी जो सीमा है प्राइविट वीकल्स की जो है वो 20 साल है और जो कमर्शिल की है वो 15 साल उनने रखी ग जो 10 साल से पुराने जितने भी वहन है उन्हें रद्द कर दिया जाएगा तो क्या आपको लगता नहीं कि ये केंद्र सरकार की नियमों का उलंगन नहीं है ये इसमें ये एक जो मोटर वेहिकल्स एक्ट है उसका प्रावधान है सेक्शन 59 जिसमें आप वेहिकल्स की एज के लिए एक रूस बना सकते हैं नोटिफिकेशन लेकर आ सकते हैं उसमें इंपावध है स्टेट गवर्मेंट राज्य सरकारें इंपावध हैं लूज बनाने के लिए दिली का एक के स्पेसिफिक बन जाता है क्योंकि दिली में सुप्रीम कोर्ट ने और NGT ने जो और्र पास रेजिस्ट्रेशन किसी और किसी और दूरेशन के लिए भी हो तो दिली की जो डूरेशन है वो रहेगी जो दिली में जो कानून कहता है और जो दिली की सरकार के नोटिफिकेशन है जी धने जी वाहन को वाहन के फिटनेस को स्क्राप करने का माप दंड होना चाहिए या फि प्रतिबंद के विरोध में जो कहा गया है कि हम इसे कैसे जज करेंगे अगर ऐसे कोई लोग हैं जो अपने वाहन को इतना इस्तमाल में नहीं लाते हैं और कुछ हजार किलोमेटर ही उनकी उन्होंने अपने गाड़ी को यूज किया है पर एक दो साल पुरानी गाड़ी है जो लाखों मील की दूरी कर चुकी है तो यह इस चीज का हम कैसे हम कैसे इ कि आद्ध कर देना चाहिए देखिए इसमें यह ओडर जो है वो और में इस तरह कि कोई रूम नहीं है कि कोई स्कुप अफ एक्सेप्शन और फिर कुछ वर जहां तक है कि यह एक आपकी जो बात है काफी सही है इसके बेसिस पर मैंने से शुरू में कहा कि अगर कोई पॉल क्योंकि कोई जरूरी नहीं है कि जो 10 साल पुराना वाहन है वो बिकुल बेकार हो जाए और जो 2 साल पुराना है वो बिल्कुल नहीं चला है पर उसमें फिर यही आएगा कि जैसे एक काहवद के साथ गुन पिस्ता है यह प्रब्लम हो सकती है पर मैं बिल्कुल इसको यह इसको प्रड़र के साथ जो 25 अटकारों को करना पड़ेगा कोई फ्लान इंप लेकियान पढ़ेगा यह जो सर्कार की जो नीतियां जो आजना बने गी उसमें यह लेखा जाये कि कैसी भी एक एंड्यूसर को कोई परीशानी ना हो फर थोड़ा एक किसी भी एक एक situation में जब आप होते हैं तो उसके कुछ अच्छे पहलो होते हैं कुछ बुरे पहलो होते हैं ये शायद एक वो पहलो है जिसको नीती आयोग ने ये सुझाब दिया था कि 2030 तक जितनी भी डीजल और पेट्रोल की वहन है उन्हें बंद कर दिया जाना चाहिए और एलेक्ट्रिक वहन हो दौरा उसे प्रतिस्तापित किया जाना चाहिए पर आज भी जो डीजल गाडियों का रिजिस्ट्रेशन है वो 10 से 15 साल तक का हो रहा है और जो कोई भी वैक्ति एक महेंगी गाड़ी खरीदता है और वो ये सोच के खरीदता है कि उसे 10 से 15 साल तक की संभावना है उसे वो गाड़ी को बरकरार रखने के लिए तो क्या आपको नहीं लगता कि जो रिजिस्ट्रेशन पंदरा साल तक का हो रहा है ये विश्वास का उलंगन है उस व्यक्ति के साथ क्यूंकि इसमें अगर इसमें कुछ दिशा निर्देशों में आपको लगता है कि कुछ चेंजिस करने चाहिए कि पांच साल की आर्सी कर जो आज कल जो हाल फिलाल जो एक बात चल रहे हैं वो ये है कि maximum vehicles electrical engine पर चले है सरकारों को आज से वो action लेना शुरू करना पड़ेगा जिससे कि आज आज आप उन चीजों को आज ही कंट्रोल करें आप उन चीजों को आज कंट्रोल करें तक्नीक साने में चीजें डिवलप होने में ताइन बगता है पर जब आपको आप ये decide कर चुके हैं कि आपको electrical vehicles प उसके बाद आए यहां यहां उल्टा हो रहा है कि commerce पहले आ जाता है और उसके नियम बाद में बन रहे हैं तो यह नियम आप किसी को एक जो एक आदमी वहान खरीता है उसका पांच साल बाद शायद कहें कि आपका वहान बैलेड नहीं है तो उसके लिए वह एक शौक का वह बन जाए गा हूं रहे वहान के मालिक ने अपनी पूरी पूंजी वहान घरीदे माला दी ए तो क्या यह विश्वास का उलंगन नहीं है जह काहूंगा कि यह एक तरीक षी फिर से इक व्यक्यूम है है जिसकी तयारी पहले सरकार को करने चीए पहले अपना रोड मां बनाएं पहले डिसिजिन लें कि हमें आगे 10 और 20 साल सरकारों को बड़े वक्त नहीं है दस बीस साल आगे रखते हुए इसको डिसिजिन लें अगर 2030 तक एलेक्ट्रिकल वेहिकल को रिप्लेस करना है इन जो और जो डीजल इंजन उनसे उसका डिसिजिन उसकी तहरी आज से शुरू हो एक कतनाई को दूर करते करते हम एक दूसरी कतनाई को सामने अलाकर खड़ा कर देते हैं यह सवाल शायद दुबारा खड़ा हो जाए दस साल बाद की अब क्या तो उस डिसिजिन के लिए आज उस उस सवाल के लिए सरकारों को आज से त्यारी शुरू करने चाहिए जी पिलकुल धने जी जैसे पैरिस, मेड्रिट, एथिंस जैसे शहर हैं जिनोंने यह कहा है कि 2025 तक डीजल वाली गाडियों को वो बिलकुल पूरी तहीके से बैन कर देंगे नौवे ने भी अपनी कन्वे को तो हम उन पर प्रतिबंत लगाने में इतनी देरी क्यों आज ही से ही काम क्यों नहीं कर दिया जाता देखे इनिशा जी इसका एक थोड़ा सा मैं आज की बात से थोड़ी सी सहमती नहीं रखता एक टेक्नोलोजी जो बनती है उसको ताइम बगता है आज दिली शहर की पॉ प्लूशन होता भी था तो इतना चुपता नहीं था या फिर इतना अलामिंग स्थर पे नहीं था कि जिसके लिए कोई एक बहुत नीजर कोई रियाक्शन लिया जाए पर आज क्योंकि इतना कॉंसेंट्रेशन ओफ वेहिकल्स, कॉंसेंट्रेशन ओपॉपलेशन है कि उसके चलते यह decision लेना अब जरूरी हो चुका है जो शायद 10-20 साल पहले नहीं था तो इसलिए एकदम से बंद करना तो शायद पॉसिबल ना हो पर इसको धीरे-धीरे एक फेस्ट बैनर में इसको वीडाउट करने के तियारी की जाए फेज आउट करने के तियारी की जाए फेज कोई decision लिया था दसाल पहले एक नियम और एक काइदे के basis पर आज पर वो चेंज हो गया इसलिए मेरे को नुक्सान है तो वो चीज़े ना हो उससे एक trust factor कम होता है जिट्रस फैक्टर जो है जो आम जंदा के साथ में वो कम होता है अगर उन्हें ये पता ही नहीं है अगर उनके दिमाग में ये उल्जन रह जाती है कि हमारे वहानों के साथ में आखिर होगा क्या क्या हम दूसरा वहान खरीद भाएंगे या नहीं बिल्कु दनेंजी जी आ जियार दुनिया के सबसे प्रदूशित शेहरों में से एक है और ये समय की मांग है कि प्रदूशन जैसी समस्या से ततका लीन निपटा जाए क्यूंकि प्रदूशन एक ऐसी समस्या है जो एक बंग की तरह है और जिसका भविश्य में विनाशकारी प्रभाव पड़ेगा समवेधनशील होने की जरूरत है जहां वहानों के मालिकों को बड़ी ख्रणाईयों का सामना करना पड़ सकता है क्यूंकि प्रती बंद के कारण उनके वहानों को खत्म कर दिया जाएगा ऐसे लोगों की मदद के लिए क्या सरकार को किसी तरह की सबसिडी पर विचार करना चाहिए आजीविका का अधिकार और संपत्ति का अधिकार भारत के समविधान के तहट गरंटी कृत मूल अधिकार है क्या इन अधिकारों पर उचित ध्यान देने की जरूरत है इमेल कीज़े आपकी राय या कोई भी प्रश्न जिम्मिदार बने सजग रहें इस सप्ता के लिए मैं निशाबंत लेती हूँ आपसे विदा फिर मिलेंगे आज इके दिन अगले सप्ता इसी समय इसी चैनल पर एक नए महमान और एक नए कानूनी मुद्दे के साथ तब तक के लिए दीजे इजाज़त नमस्का जाज़त के साथ